नमस्कार, मैं Vipul Singh आप सभी का हमारे इस YouTube channel BHU Study Capital पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपको थंबनेल पर ही शो कर रहा है कि BHU entrance 2020 entrance date out, अब आगे क्या करना होगा, सजेशंस एंड एग्जाम टिप्स। यानी आप लोग लगातार कई दिनों से जब से एंट्रेंस एग्जाम का शेड्यूल आया है, 24 से 31 अगस्त फर्स्ट फेज की परीक्षा, दूसरे फेज की परीक्षा 9 से 14 सितंबर, तो लगातार मुझे कमेंट बॉक्स में कुछ मैसेजेज आए। इसके साथ साथ मुझे व्हाट्सअप पर बहुत से ज़्यादा मैसेजेज मिले हैं कि सर एग्जाम टिप्स दीजिए, जिसमें हमें मोटिवेशनल वीडियो के साथ साथ एग्जाम टिप्स दीजिए, यानी कुछ मोटिवेट भी कीजिए कि एंट्रेंस एग्जाम के लिए, और इसके साथ साथ एंट्रेंस एग्जाम के लिए टिप्स दीजिए कि अभी फ़िलहाल हमें किस गियर में जाना होगा, यानी किस प्रकार से हमें गियर चेंज करना होगा अपने एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी को लेकर के। तो आज इसी के निमित्त मैं ये वीडियो लेकर के आया हूँ, जिसमें मैं आपको थोड़ा सा Motivation भी दूंगा। बहुत ही शॉर्ट वीडियो में मैं Motivation के साथ साथ आपको एग्जाम टिप्स दूंगा, जिससे आपका एंट्रेंस एग्जाम बड़े ही आसानी से क्लियर होगा। इसलिए इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, मेरी बातों को समझने का प्रयास कीजिएगा। इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि BHU Study Capital आपको BHU से रिलेटेड लगातार सूचनाएं, जानकारियां और अपडेट आप तक समय पर और सही जानकारियां पहुंचाता है। आइए मैं बात करता हूं एग्जाम टिप्स की, मोटिवेशनल इस वीडियो की और आपके लिए जो सजेशंस है उसकी। तो दोस्तों आइए मैं आपको बताता हूं कि मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए क्या सुझाव है, क्या एग्जाम टिप्स है जो मैं आपको दे रहा हूं। मैं आपको सिर्फ चार पॉइंट के माध्यम से समझ समझाने का प्रयास करूंगा। ये आपके स्क्रीन पर जो चार पॉइंट दिख रहे हैं ये तो आपको दिख रहे हैं, लेकिन मैं जो बातें बता रहा हूं, जो बातें आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं, इन बातों को, मेरी बातों को अगर आपने पूरी तरह से अच्छे से समझा, अक्षरशः जिस प्रकार से मैं बता रहा हूँ उस चीज़ को समझने का प्रयास करते हैं और मेरे इस टिप्स को फॉलो करते हैं, तो आपका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर होगा। आप आसानी से BHU entrance exam crack कर जाएंगे, कोई नहीं रोक सकता, ये मैं आपको दावे के साथ बता सकता हूँ। सबसे पहला पॉइंट मेरा है बिलीव इन योरसेल्फ, यानी आपको अपने में विश्वास रखना होगा। आपको विश्वास किस प्रकार से रखना होगा कि मैं BHU entrance exam crack कर रहा हूँ, मेरा BHU entrance exam clear हो जाएगा। आज आप वीडियो देख रहे हैं, ये ये वीडियो देखने के साथ साथ आप अपने माइंडसेट में एक चीज़ बिठा लीजिए कि आपका BHU entrance exam जो है वो क्लियर हो रहा है, आप BHU entrance exam crack कर रहे हैं, आपको BHU entrance exam crack करने से कोई नहीं रोक सकता है और आप BHU में पढ़ने आ रहे हैं। इसका मतलब है कि आप आज के डेट से सोचना बस ये इतना शुरू कर दीजिए कि मैं BHU entrance exam crack कर लूँगा, मुझे इसमें कोई नहीं रोक सकता है। और एग्ज़ाम के डेट तक, यानी आप परीक्षा हाल में पहुंचते हैं उससे पहले बस आप ये सोच के रखिए आज के डेट से और उस दिन तक कि मैं एंट्रेंस एग्जाम क्लियर कर लूँगा। ऐसा नहीं है कि आज आपने सोचा कल भूल गए। आज से सोचना शुरू करेंगे आप, आज से अपने दिमाग में बिठाएंगे और एग्ज़ाम डेट तक आप बस इस चीज़ को अपने दिमाग में बिठाए रहेंगे, 50% काम आपका वहीं हो गया। यानी मैं आपको 50% आपका जो एंट्रेंस एग्जाम है मैं आपको बता सकता हूं कि अगर आपने इस माइंडसेट को रखा कि मैं BHU entrance exam crack कर लूँगा, कोई भी नहीं रोक सकता मुझे BHU में पढ़ने से, बस इतना ही आप कर लीजिए तो आपका एंट्रेंस एग्जाम 50% मैं बता सकता हूँ कि क्लियर हो गया। यानी आपने 50% अपना एंट्रेंस एग्जाम का काम कर लिया।
इसलिए बस इस माइंडसेट को ज़रूर दिमाग में रखिए कि आपका BHU Entrance Exam आप क्रैक कर रहे हैं और इसको, इस माइंडसेट को आप अपने एग्ज़ाम के डेट तक अपने दिमाग में बनाए रखेंगे। दूसरा है रिवीजन, यानी आपके पास जो भी स्टडी मटेरियल है, या तो आपने कहीं से लिया है या फिर आपका सेल्फ मेड नोट्स है, जो भी आपके पास स्टडी मटेरियल है उसके अकॉर्डिंग आपको अब तैयारी करनी है। यानी आपको कोई भी जो इनिशियल स्टेज में है उनकी बात अलग है, लेकिन जो दो चार महीने से तैयारी कर रहे हैं, जो पढ़ाई कर रहे हैं, जिन्होंने टॉपिक को टच कर लिया है, उन्हें अब नए टॉपिक छूने की ज़रूरत नहीं है। आपको अब क्या करना होगा, आपको अब करना होगा रिवीजन। आपके पास जो भी नोट्स हो, जो भी स्टडी मटेरियल अवेलेबल है आपके पास, उसके अकॉर्डिंग अब आप सिर्फ रिवीजन कीजिए। अपने जो भी सब्जेक्ट है, जो भी आपके टॉपिक है, उनको रिवाइज कीजिए, नए टॉपिक के लिए आप नहीं जाएंगे। तीसरी चीज़ है मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए प्रैक्टिस, यानी आप अब प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस किस चीज़ के अकॉर्डिंग, अपना जो प्रीवियस ईयर पेपर है आप देखेंगे प्रीवियस ईयर पेपर में किस प्रकार से आ, आपका जो टॉपिक है वो आता है, यानी किस पार्ट से कितने प्रश्न आ रहे हैं। प्रीवियस ईयर 2019 का पेपर देखेंगे, 2018 का पेपर देखेंगे, 2017 का पेपर देखेंगे कि कितने प्रश्न किस पार्ट से आ रहे हैं, किस टॉपिक से आ रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग आप अपने रिवीजन को बूस्टअप करेंगे, यानी फाइनल टचअप देंगे अपने रिवीजन को कि किस प्रकार से, किस अकॉर्डिंग से, किस टॉपिक के अकॉर्डिंग जो है आपका प्रश्न पत्र पूछा जा रहा है। और जो चौथा चीज़ है आपके लिए, जो मेन चीज़ है, वो है इवेल्युएशन, यानी अपने आप को इवेल्युएट करना है। अभी आपने रिवीजन कर लिया, रिवीजन आप कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, आपने देख लिया प्रीवियस ईयर पेपर के माध्यम से कि किस पार्ट से कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ अपने आप को आपको इवेल्युएट करना होगा। इवेल्युएट किस आधार पर, आपको या तो प्रीवियस ईयर पेपर के आधार पर, उसके आधार पर तो आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपने जहाँ से भी Test Series लिया हो, जैसा कि आपको पता है कि BHU Study Capital हमारे चैनल पर भी BHU BA Arts है, BHU B.Sc Maths है, BHU B.Sc Ag है, और इसके साथ साथ MA Political Science है। इन कोर्सेज का जो Test Series है वो हमारे चैनल पर भी उपलब्ध है। कुछ जैसे MA Political Science है उसका स्टडी मटेरियल भी आपके लिए रिवीजन के लिए उपलब्ध है। तो ऐसा जो भी Test Series आपको या तो जहाँ से भी आपने लिया हो या फिर हमारे चैनल पर लेना चाहते हैं तो आपको व्हाट्सएप नंबर 9336257345, जैसा कि मैं आपको पहले से बताता आ रहा हूँ, उस पर आप कॉन्टैक्ट करेंगे तो मैं आपको उस पर सारी डिटेल भिजवा दूंगा। लेकिन आपको फ़िलहाल अपने आप को जो चौथा पॉइंट मैं बता रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग आपको इवेल्युएट करना होगा। इवेल्युएट करने का मतलब हुआ कि आप लगातार Test Series के माध्यम से प्रैक्टिस करेंगे। आपका जो प्रैक्टिस ऊपर वाला मैंने बताया वो तो प्रीवियस ईयर पेपर के माध्यम से आप पेपर पैटर्न को समझेंगे, लेकिन अपने आप को इवेल्युएट करने के लिए आप किसी न किसी Test Series को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, ताकि उससे आप अपने आप को इवेल्युएट कर सकें कि किस प्रकार से आप मार्क्स पा रहे हैं। क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम डायरेक्ट आप देने जाएंगे तो वहाँ पर आपसे गलतियाँ होंगी, तो वो गलतियाँ आपसे एंट्रेंस एग्जाम में ना हो, इसके लिए आप पहले ही कहीं ना कहीं से प्रैक्टिस कर लीजिए Test Series के माध्यम से, जिससे आप अपने आप को इवेल्युएट कर लें बेहतर ढंग से कि आप किस अभी कितने पानी में और किस प्रकार से आपको तैयारी करनी चाहिए, कहाँ पर, किस टॉपिक पर, किस सब्जेक्ट पर, कहाँ पर आप गलतियाँ हो रही हैं, किस सेक्शन में आपके पेपर में आपसे गलतियाँ हो जा रही हैं और क्या फॉल्ट हो रही है। सारे जो फॉल्ट है वो अभी पकड़ लीजिए। एंट्रेंस एग्जाम में आप ट्रायल नहीं करेंगे, जो भी ट्रायल करना है आप यहीं कर लें। यानी आपको अपने में विश्वास रखना होगा, अपने स्टडी मटेरियल, अपने नोट्स के अकॉर्डिंग जो भी आपके पास है उसके अकॉर्डिंग आपको रिवीजन करना होगा।
प्रैक्टिस करना होगा, यानी प्रीवियस ईयर पेपर के अकॉर्डिंग आपको समझना होगा कि कैसा पेपर आता है। और चौथा आपके लिए है इवेल्युएशन, यानी अपने आप को आप इवेल्युएट करेंगे कि किस प्रकार से आप अपनी तैयारी को अभी फ़िलहाल आप कितने पानी में हैं, कहाँ पर आपसे गलतियाँ हो रही हैं, वो गलतियाँ आपसे एंट्रेंस एग्जाम में ना हो, उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपने आप को इवेल्युएट करना होगा, जैसा कि मैंने आपको चौथे पॉइंट में बताया। अब मैं ये जो नीचे आपको लाइनें दिख रही हैं उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बस थोड़ी सी बात करके और अपने इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। फिलहाल आपके लिए जो Motivation है और जो टिप्स है, दोनों चीज़ें आपको मिल चुकी हैं। सिर्फ आप इतना समझ लीजिए कि इंतज़ार करने वालों को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। एक बार और मैं पढ़ दे रहा हूँ, इंतज़ार करने वाले को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। अब मैं इस लाइन को ब्रीफ नहीं करूँगा, आप ऑलरेडी इस चीज़ों को समझ सकते हैं, इतना समझदार आप हैं कि आपको इंतज़ार करने वाला नहीं बनना है, आपको कोशिश करने वाला बनता, बनना है। बस इसी चीज़ को समझते हुए आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि ये सारी चीज़ें आपके दोस्तों तक भी पहुंच जाएं, सभी के लिए Motivation भी मिल जाए और एग्जाम टिप्स भी मिल जाए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी को मैं BHU से रिलेटेड और Update सूचनाएं जानकारियां देता रहूँगा। तब तक अच्छे से तैयारी कीजिए और जो भी क्वेरी हो वो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पर आपका रिप्लाई दे दूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।